सब्सक्राइब कीजिए free Hindi Advice चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले अपने मोबाइल पर देखने के लिए। बच्चों की देखभाल का अभिन्न अंग है उनके दांतों की देखभाल। अगर आप इस पहलू पर ध्यान नहीं देते हैं तो निश्चित ही खराब मौखिक स्वच्छता कैविटीज़ को जन्म देती है। बच्चों को कैविटीज़ की परेशानी का सामना आमतौर पर करना पड़ता है, क्योंकि वह मिठाई और चॉकलेट जैसी चीज़ों को खाना बहुत पसंद करते हैं और साथ ही अपने दांतों का ख्याल नहीं रख पाते जितना कि बड़े रखते हैं। आइए देखते हैं कि कैसे हम उनके मौखिक स्वच्छता के लिए प्रोत्साहित करके कैविटीज़ की समस्या को दूर कर सकते हैं। फ्लोराइड से cavity दूर करें। दांतों को मजबूत करने के लिए फ्लोराइड एक प्रमुख खनिज माना जाता है, इसलिए कई तरह के दंत मंजन फ्लोराइड का प्रयोग करते हैं जो हमारे दांतों को क्षति से बचाता है। इसलिए टूथपेस्ट का चुनाव करते समय ध्यान दें कि उसमें फ्लोराइड मौजूद है कि नहीं। यह कैविटीज़ को दूर भगाने का, दांत मजबूत करने का एक सरल उपाय है। डेंटिस्ट की सलाह लें। दंत चिकित्सक आपको cavity दूर करने के कुछ सही सुझाव दे सकते हैं, इसलिए नियमित रूप से दंत चिकित्सक के पास जाना आपके बच्चों की मौखिक स्वच्छता बनाए रखने के लिए जरूरी होता है। इससे पहले कि बची हुई गंदगी दांतों में सड़न और cavity की स्थिति पैदा करे, चिकित्सकों का परामर्श लेना ज्यादा बेहतर है। वह आपके दांतों का एनालिसिस करके दांतों के स्वास्थ्य की सही स्थिति बनाकर आपको अच्छी सलाह देते हैं। किशमिश का उपयोग करें। किशमिश न केवल आपके स्वास्थ्य के लिए एक बेहतर ड्राई फ्रूट माना जाता है, बल्कि यह आपके दांतों में cavity को दूर करने में भी सक्षम है। इसमें मौजूद पॉलीफेनॉल और फ्लेवोनॉइड आपके दांतों में cavity से लड़ने में सहायक सिद्ध होते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि ज़्यादा मात्रा में किशमिश ना खाएं, क्योंकि इससे दांतों में cavity उत्पन्न होने की संभावना बढ़ भी सकती है। च्युइंगम प्रयोग करें। च्युइंगम भी मौखिक स्वास्थ्य के लिए अच्छी मानी जाती है, लेकिन ध्यान रहे कि आप शुगर फ्री च्युइंगम का ही प्रयोग कर रहे हैं। शुगर फ्री च्युइंगम लार के उत्पादन में वृद्धि करती है और भोजन के बाद दांतों पर मौजूद एसिड को भी हटाने में मदद करती है, क्योंकि कई बार इसी एसिड की वजह से दांतों में कैविटीज उत्पन्न होती है। चीज़ cavity को दूर रखता है। कैल्शियम और कैसेन चीज़ में भरपूर मात्रा में मौजूद होता है, जो दांतों को खनिजों के अवशोषण में मदद करता है और इस तरह यह आपके दांतों में cavity से होने वाले नुकसान को रोकने में सक्षम माना गया है। चीनी रहित पेय पदार्थ का चुनाव करें। जहां तक मुमकिन हो अपने बच्चों को शुगर युक्त पेय पदार्थ का सेवन न करने दें। इनमें मौजूद चीनी आपके दांतों पर सीधा प्रभाव छोड़ती है, जिससे कैविटीज़ की संभावना बढ़ जाती है। अगर आपके बच्चे इनके लिए जिद भी करें तो बेहतर है उन्हें स्ट्रो का प्रयोग कर पीने के लिए सलाह दें। भोजन के उपरांत ब्रश जरूर करें। अपने बच्चों में खाना खाने के बाद ब्रश करने की आदत डालें। खाना खाने के बाद मुंह में छोटे-छोटे खाद्य पदार्थ रह जाते हैं, जो कि कई बार कैविटीज़ का कारण बनते हैं। इसलिए अगर आप खाने के बाद ब्रश करते हैं तो इन छोटे-छोटे पदार्थों को बाहर फेंकने में सफल होते हैं। इसलिए सुबह और रात को ब्रश करना ना भूलें। और बच्चों के लिए अगर वे तीन बार या जब भी खाना खाते हैं हर बार ब्रश करने की आदत भी बन जाए तो वह भी उनके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। आपको अपने बच्चों की इस आदत को नियमित रूप से शामिल करने के लिए प्रोत्साहित करना है और उसके लिए आप उन्हें छोटे-मोटे पुरस्कार भी दे सकते हैं।
सिलेट की मदद लें। सिलेट के प्रयोग से दांतों पर एक सुरक्षा की परत बन जाती है जो दांतों को कैविटी से दूर रखती है। यह एक कृत्रिम रूप से की जाने वाली दांतों के ऊपर प्लास्टिक कोटिंग है जो स्थायी रूप से दांतों के चबाने वाली सतह पर कर दी जाती है। डेंटल फ्लोस का प्रयोग करें। भोजन करने के पश्चात दांतों के बीच फंसी हुई गंदगी को साफ करने के लिए डेंटल फ्लोस का प्रयोग करें। दांतों में सड़न और कैविटीज़ पैदा करने के लिए यह फंसा हुआ खाना ही जिम्मेदार होता है। इसलिए ऐसी समस्याओं से बचने के लिए अपने बच्चों में डेंटल फ्लॉस का प्रयोग करने की आदत डालें।
अगर आप इस वीडियो और हमारे चैनल के अन्य वीडियो में दी गई जानकारी पढ़ना चाहते हैं तो हमारे website free Hindi advice dot com पर जरूर विजिट कीजिए, जिसमें वीडियो के साथ साथ टेक्स्ट में भी सब जानकारी उपलब्ध है। इसके साथ साथ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए जो हंड्रेड परसेंट फ्री है। Thank you.